तो स्टूडेंट्स, आज हमारे इस वीडियो के अंक में आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं। मैं विनोद शर्मा आपको इस बारे में जानकारी देंगे कि तलपट कैसे बनाया जाता है, उसका अर्थ क्या होता है, उसकी परिभाषाएं क्या होती हैं और तलपट का हमारे लेखांकन की दृष्टि से क्या इसका महत्व है, इन सब के ऊपर एक चर्चा करेंगे। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आज आपको ये बहुत अच्छा लगेगा, बहुत इंटरेस्ट लगेगा, इसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है तलपट। आखिर होता क्या है तलपट, यानी कि जिसको हम इंग्लिश में ट्रायल बैलेंस कहते हैं। बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है, लेखांकन प्रक्रिया की शुरुआत जब होती है वो किसी भी वित्तीय वर्ष के अंदर होती है और वित्तीय वर्ष का आरंभ जो होता है वो 1 अप्रैल से 31 मार्च, 1 अप्रैल से 31 मार्च के बीच में जितने भी हम लोग लेन देन करते हैं उन सारे लेन देनों का हम लोगों को लेखा जोखा करना पड़ता है। लेखा जोखा करने के पश्चात हम ये जानना चाहते हैं कि क्या इस वित्तीय वर्ष के अंदर जो भी हमने काम किया, जो भी लेखांकन की दृष्टि से जितनी भी प्रविष्टियां हमने पास की, क्या वो प्रविष्टियां गणितीय रूप से उसमें कोई अशुद्धि तो नहीं है। इस सब की जानकारी के लिए, इसको एक सारांश रूप में व्यक्त करने के लिए हम एक ट्रायल बैलेंस, जिसे हम तलपट कहते हैं, उसका निर्माण करते हैं। तो यहीं से थोड़ा सा स्पष्ट होता है, लेकिन इसको बहुत अच्छे से सम-, समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं एक वित्तीय वर्ष के अंदर जितने भी लेखांकन होते हैं, ये वित्तीय वर्ष है। वित्तीय वर्ष जिसकी शुरुआत हम लोग करते हैं 1 अप्रैल से और जिसका एंड हो जाता है 31 मार्च। 1 अप्रैल से जब भी हम लेखांकन प्रक्रिया की शुरुआत करते हैं, ये है लेखांकन की प्रक्रिया। लेखांकन की प्रक्रिया, लेखांकन की प्रक्रिया के अंदर यानी अकाउंटिंग प्रोसेस में सबसे पहले हम जिस चीज़ की शुरुआत करते हैं वो है लेन देन यानी ट्रांजैक्शंस, लेन देन को पहचानना कि क्या उसको हम मौद्रिक रूप में व्यक्त किया जा सकता है। जब हम लेन देन को पहचान लेते हैं, उसके बारे में जानकारी ले लेते हैं कि क्या ये लेन देन व्यवसाय से संबंधित है, उसको पहचान लिया, उसको मौद्रिक रूप में व्यक्त किया। तीसरा, लेन देन को पहचाना, मौद्रिक रूप में व्यक्त किया, उसके पश्चात उसका लेखांकन करना यानी उसको रिकॉर्ड करना, उसको अकाउंट्स में रिकॉर्ड करना, उसका लेखांकन करना।
ये लेखांकन की एक प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया के अंदर हम लोग एक अप्रैल से लेके 31 मार्च तक ये प्रक्रिया सतत रूप से चलती रहती है। सतत रूप से ये प्रक्रिया यानी कॉन्टिन्यूसली ये प्रोसेस चलता रहता है। जब हम लोग सारी लेखांकन की प्रविष्टि जर्नल, जिसे हम रोज नामचे बोलते हैं, उसको जर्नल में करते हैं, क्योंकि सबसे पहले किसी भी लेखांकन लेन देन का जहाँ पर प्रविष्टि की जाती है वो रोज नामचा होता है, जिसे हम जर्नल कहते हैं। जर्नल के पश्चात हम उसको लेजर यानी कि खाता बही, लेजर में हम उसे खतौनी कर देते हैं। खतौनी करने के पश्चात, जिसे हम पोस्टिंग भी बोलते हैं, जब हमने लेन देन को पहचाना, उसको मौद्रिक रूप में व्यक्त किया, उसका लेखांकन किया जर्नल के अंदर, जिसे हम रोजनामचा बोल रहे थे, खाता बही के अंदर हमने उसको पोस्टिंग किया, खतौनी किया। खतौनी करने के पश्चात हम उनका शेष निकालते हैं, शेष यानी कि बैलेंस। बैलेंस करने का काम हम लोग 31 मार्च, जिस दिन हमारा वित्तीय वर्ष समाप्त होने को होता है, तो हम जितने भी हमारे खाता बही हैं उन सब का हम शेष निकालते हैं। अब शेष निकालने के पश्चात तैयारी होती है कि किस तरीके से हमें अपने अंतिम खाते यानी फाइनल अकाउंट्स, फाइनल अकाउंट्स, अंतिम खाते के बारे में एक तैयारी करनी पड़ती है। परंतु अंतिम खाता बने उससे पहले हमें जितने भी जितने भी हमने खाता बही के शेष निकाले थे उसको एक स्टेटमेंट, जिसे हम तलपट कहते हैं, उसमें प्रदर्शित करते हैं। तलपट में प्रदर्शित करने का हमारा मुख्य उद्देश्य इस बात का होता है कि इस 1 अप्रैल से 31 मार्च यानी वित्तीय वर्ष के आरंभ से लेके वित्तीय वर्ष के अंत तक जितना भी हमारा लेन देन हुआ है उसमें कहीं कोई गणितीय अशुद्धता तो नहीं रह गई है, कहीं उसके अंदर कोई हमने किसी भी तरीके के लेखांकन त्रुटि तो नहीं हो गई है, कोई हमसे अशुद्धि तो नहीं हो गई है। इस चीज़ का पता लगाने के लिए हम एक स्टेटमेंट का निर्माण करते हैं जिसका नाम है तलपट, यानी कि इंग्लिश में जिसको हम बोलते हैं ट्रायल बैलेंस। अगर हम तलपट को अर्थ को देखना चाहें कि तलपट आखिर होता क्या है, लेखांकन के समस्त खाता बही के शेष को वित्तीय वर्ष के अंत में प्रदर्शित किए जाने वाले विवरण को तलपट कहते हैं, यानी ट्रायल बैलेंस कहते हैं। इससे हमें ये समझ में आता है कि जितना भी हम अकाउंटिंग के अंदर हमने जितना रिकॉर्ड किया है उनको लेजर्स के अंदर हमने ट्रांसफ़र किया, लेजर में ट्रांसफ़र करने के बाद हमने उनको बैलेंस निकाला और बैलेंस जितने भी हमने निकाले उनको एक विवरण में प्रदर्शित किया और इसी विवरण को हम तलपट कहते हैं। तो ये हमारा ट्रायल बैलेंस है, ये इसका अर्थ हुआ। ट्रायल बैलेंस कैसे बनाया जाता है, इसका क्या फॉर्मेट होगा और इसको हम लोग किस तरीके से एक अच्छे से समझ सकेंगे, तो हम आपको एक फॉर्मेट बना के दिखाएंगे जिसमें हम बताएंगे कि तलपट का निर्माण कैसे किया जाता है। तलपट कैसे बनाया जाता है, तलपट का एक फॉर्मेट क्या हो सकता है, इसके बारे में हम जानें। इससे पहले हम आपको कुछ बेसिक जो उसकी आधारभूत अवधारणा है इसके बारे में हम एक स्पष्ट विवरण कर लेते हैं। लेखांकन की दृष्टि से सारे लेन देनों को हम लोग चार चीज़ों में वर्गीकृत करते हैं, यानी क्लासिफाइड करते हैं। सबसे पहले संपत्तियां, जिसको हम लोग बोलते हैं एसेट्स। फिर होती हैं सारे खर्चे या व्यय, एक्सपेंसेस। तीसरा होता है आगम, रिवेन्यू, और चौथा होता है देयताएं यानी लायबिलिटीज। जब भी कभी भी हम लेखांकन की दृष्टि से किसी भी लेन देन को पहचानने की कोशिश करेंगे तो उन चारों में से किसी न किसी में वो वर्गीकृत होगी। हमें ये जानना होता है कि आखिर किसका क्या शेष अंत में आएगा। जितनी भी संपत्तियां हैं और खर्चे हैं यानी एक्सपेंसेस हैं, उन सब का जितना भी शेष हमें मिलेगा वो सारा का सारा शेष डेबिट शेष होगा, यानी कि नाम पक्ष का डेबिट साइड। आगम और देयताएं यानी रेवेन्यूज़ और लायबिलिटीज़ जितने भी होती हैं उनके जितने भी शेष हमें मिलते हैं वो सारे के सारे क्रेडिट बैलेंस होते हैं, यानी कि जमा पक्ष। एक ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है हमारे लिए, क्योंकि जब हम लोग किसी तलपट का निर्माण करेंगे तो हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या वो जो खाता बही हम जिसका बना रहे हैं वो संपत्तियों में आता है, खर्चों या व्यय में आता है, आगम में आता है या देवताओं में आता है। अगर वो इसमें आता है तो वो ट्रायल बैलेंस के डेबिट साइड में आएगा, और अगर वो इन दोनों में से किसी एक श्रेणी में आता है तो वो ट्रायल बैलेंस के क्रेडिट साइड पर आएगा, यानी तलपट के जमा पक्ष में हम उसे दिखाएंगे। तो ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी सहायता से हम लोग एक तलपट का निर्माण कर सकते हैं और यदि हमें कहीं पर भी किसी तरह की कोई त्रुटि दिखाई देती है तो वो हमें पकड़ में आ जाती है। इसलिए इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि संपत्तियां और व्यय हमेशा ट्रायल बैलेंस के डेबिट साइड पे, क्योंकि उनका बैलेंस हमेशा डेबिट होता है। रेवेन्यू और लायबिलिटीज़ यानी कि आगम और देयताओं का जो भी हमें बैलेंस मिलेगा वो क्रेडिट मिलेगा, इसीलिए ट्रायल बैलेंस के यानी कि तलपट के जमा पक्ष की ओर लिखे जाने चाहिए। इसको हम एक उदाहरण की सहायता से समझ सकते हैं। ये मैंने एक एसेट्स जिसे हम प्लांट और मशीनरी कह सकते हैं का एक खाता तैयार करते हैं। जब भी कभी भी हम प्लांट एंड मशीनरी का कोई खाता तैयार करेंगे, मान लीजिए हमने कोई इस वर्ष के दौरान, किसी वित्तीय वर्ष के दौरान किसी प्लांट और मशीनरी को परचेज़ किया। जब हम परचेज़ करेंगे तो हम उसको जर्नल के अंदर जो एंट्री करेंगे, यहाँ पे दिनांक, यहाँ विवरण यानी पर्टिकुलर्स, यहाँ पृष्ठ संख्या, कितना अमाउंट नाम पक्ष में, कितना अमाउंट जमा पक्ष में, यानी कितना अमाउंट डेबिट साइड पे, कितना अमाउंट क्रेडिट साइड पे, ये हमने जर्नल बनाया। बच्चों, इससे आपको पता चलेगा कि हम किस तरीके से लेजर की पोस्टिंग करते हैं जर्नल की मदद से। मान लेते हैं तेईस अप्रैल को 2020 में हमने एक प्लांट एंड मशीनरी एक लाख रुपए की मिस्टर मोहन से खरीदी। जब हमने यह नाम दिया कि मिस्टर मोहन से हमने ये खरीदी है, इसका मतलब ये एक उधार की ट्रांजैक्शन है। तो हम इसकी एंट्री बनाएँगे, यानी उसकी प्रविष्टि पास करेंगे, plant and machinery account debit to Mohan, एक लाख रुपए। क्योंकि हम लोग डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम को फॉलो करते हैं, यानी द्वि अंकन खाता वही प्रणाली को हम लोग यहाँ पे फॉलो करते हैं। मोहन सेलर है, इसने हमें माल प्लांट एंड मशीनरी बेची है। दो साइडें हमें दिखाई दे रही हैं, डेबिट और credit. Plant and machinery account debit, और ये लेन देन हुआ 23 अप्रैल को। 23 अप्रैल को प्लांट एंड मशीनरी के डेबिट साइड पे हम लिखेंगे टू मोहन, यानी ये हमें मोहन से एक लाख रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ है, यानी हमने प्लांट एंड मशीनरी मोहन से खरीदी है। उसी तरीके से 23 अप्रैल 2020 को हम इसी ट्रांजैक्शन को मोहन के अकाउंट में भी डालेंगे, बाय प्लांट एंड मशीनरी एक लाख रुपए। अब आपको यहाँ से देखा होगा, पता लग रहा होगा कि अगर हम इनके बैलेंसेस करें, यानी कि इनके शेष निकालें, प्लांट एंड मशीनरी यानी एसेट्स, एसेट्स जिसका लेखा हमने डेबिट साइड यानी नाम पक्ष में किया, तो इसका जो हमें बैलेंस मिलेगा वो हर बार डेबिट साइड का ही मिलेगा। मोहन हमारे लिए एक क्रेडिटर है क्योंकि हमने इससे माल खरीदा है और हमें इसको पेमेंट देना है, तो ये हमारी लायबिलिटी है, तो इसका जो बैलेंस आएगा वो क्रेडिट बैलेंस ही आएगा। इसकी अगर बैलेंसिंग करते हैं, एक लाख रुपए, यहाँ पर कोई अमाउंट नहीं है इसलिए बैलेंस सीडी एक लाख रुपए। इस बैलेंस को हम अगले वित्तीय वर्ष के लिए यानी 1 अप्रैल 2021 का अगर हम आ, क्योंकि 2020 अगर इसका समाप्त हो रहा है तो अगला वित्तीय वर्ष शुरू होगा 1 अप्रैल 2021, वहाँ पर हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे टू बैलेंस ब्रॉड डाउन एक लाख रुपया। इसी तरीके से अगर हम इसका बैलेंस करें, यहाँ पे क्रेडिट साइड पे प्लांट एंड मशीनरी के नाम पे एक लाख रुपया है, यहाँ कोई भी अमाउंट हमें दिखाई नहीं दे रही है, तो टू बैलेंस सीडी एक लाख रुपए और इसको अगले वर्ष के प्रारंभ में यानी 1 अप्रैल 2021 में हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे बाय बैलेंस बीडी एक लाख रुपए। तो आपको यहाँ से बिल्कुल स्पष्ट हो रहा होगा कि जितनी भी एसेट्स होती हैं उनके डेबिट बैलेंसेस होते हैं, जितनी भी लाइबिलिटीज़ होती हैं उनके क्रेडिट बैलेंस होते हैं। अगर केवल एक ही जर्नल के आधार पे अगर हम ट्रायल बैलेंस का निर्माण करें तो ये एक फॉर्मेट मैं छोटा सा बना रहा हूँ। तलपट ट्रायल बैलेंस एज ऑन, कब आप बना रहे हैं? एज ऑन, जिस डेट को हम लोग बना रहे हैं। यहाँ पे हम उसका विवरण लिखते हैं, पर्टिकुलर्स लिखते हैं, आइटम्स लिखते हैं, जिन जिन हमें लेजर्स के शीर्षक को दिखाना है। यहाँ पे डेबिट यानी नाम पक्ष के ऊपर आने वाले आइटम हैं, यहाँ क्रेडिट इसके जमा पक्ष की ओर आने वाले आइटम हैं। केवल हमने एक ही प्रविष्टि पास की थी और एक ही प्रविष्टि के आधार पर हमने दो खाता बही का निर्माण किया, एक प्लांट एंड मशीनरी, दूसरा मोहन का अकाउंट। मुझे साफ दिखाई दे रहा है प्लांट एंड मशीनरी एसेट्स है और एसेट्स के हमें पता है डेबिट बैलेंस होते हैं जो कि एक लाख रुपया है। मोहन क्रेडिटर है, लाइबिलिटी है और लाइबिलिटी का क्रेडिट बैलेंस होता है। तो यहाँ पे हमें दिखाई दिया कि एक लाख रुपया डेबिट साइड पे, एक लाख रुपया क्रेडिट साइड पे और दोनों का आंसर बराबर आ रहा है। यानी तलपट इस बात का एक प्रूफ गारंटी है कि हमने जो भी ट्रांजैक्शन इस वित्तीय वर्ष के दौरान किए हैं, जो भी बैलेंसेस हमने निकाले हैं, जो भी हमने शेष निकाले, उनकी गणितीय रूप से कोई अशुद्धि नहीं है। और इसी को, इसी स्टेटमेंट को दिखाने के लिए हम तलपट का निर्माण करते हैं। तो ये बच्चों एक छोटे से एक एग्जाम्पल की मदद से मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की है कि तलपट बनाते समय हम किन-किन प्रक्रियाओं का पालन करते हैं। तलपट बनाने के लिए सबसे पहले हम जर्नल यानी प्रविष्टियां पास करते हैं, लेन देन को मौद्रिक रूप में उसको व्यक्त करते हैं। जब मौद्रिक रूप में हम उसको पहचान लेते हैं तो पहचानने के पश्चात उसकी प्रविष्टियां द्विअंकन प्रणाली के आधार पर करते हैं।
उसके पश्चात हम उनकी पोस्टिंग यानी खतौनी करते हैं संबंधित खाता बही के अंदर और उसके पश्चात हम उनके शेष निकालते हैं और शेष निकालने के पश्चात एक विवरण के अंदर हम उनको प्रदर्शित करते हैं, जिस विवरण का नाम ही तलपट है। इस तलपट के अंदर डेबिट साइड में जितना अमाउंट आएगा और जितना राशि उसकी क्रेडिट साइड के अंदर आएगी, ये दोनों राशियों का जो जो आंसर आएगा वो समान होगा, बराबर होगा। यदि इन दोनों के अंदर कोई अंतर पाया जाता है तो ये इस बात का द्योतक होता है, इस बात का एक हमें प्रदर्शन करता है कि हमसे या तो शेष करने में या ट्रांसफ़र करने में किसी तरह की कोई अशुद्धि हो गई है। तो अगले तो इस ये बात हमें बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि तलपट हम कैसे बनाते हैं। अभी हम इसको तलपट का एक फॉर्मेट बहुत अच्छे से विस्तृत में भी आपसे पूरी चर्चा करेंगे। तो बच्चों, अब हम इस बारे में जानेंगे कि तलपट का एक फॉर्मेट कैसे बनाया जा सकता है। अगर हमें बहुत अच्छे से इसको समझना है तो हम इसके फॉर्मेट के बारे में एक डिस्कशन आपसे कर लेते हैं। यहाँ पे हम विवरण लिखेंगे या मद आइटम्स, नाम पक्ष यानी डेबिट साइड, जमा पक्ष यानी क्रेडिट साइड। जितनी भी संपत्तियाँ हों, जितनी भी संपत्तियाँ आपको दिखाई दें, उन सबको हमें डेबिट साइड पे लिखना है, चाहे वो प्लांट एंड मशीनरी हो, चाहे वो लैंड एंड बिल्डिंग यानी जिसे भवन बोलते हैं हम लोग वो हो, चाहे वो स्टॉक हो, जितनी भी आपको संपत्तियाँ दिखाई दें वो सब डेबिट साइड पे। जितनी भी देयताएं आपको दिखाई दें यानी लाइबिलिटीज़ दिखाई दें, चाहे वो लेनदार हों क्रेडिटर्स, चाहे वो बिल्स पेबल हों, चाहे वो जितनी भी हमारे पास जिनसे हमें उधार लिया है यानी बैंक लोन, ये सब हम उसको क्रेडिट साइड पर लिखेंगे। क्रय यानी परचेज, जितना हमने परचेज किया, विक्रय जितना हमने इस वित्तीय वर्ष के दौरान सेल किया, क्रय वापसी जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं परचेज रिटर्न, विक्रय वापसी।
Sales return. Purchase debit balance, sales credit balance, purchase return. अगर परचेज को हमने डेबिट में डाला है तो परचेज रिटर्न क्रेडिट बैलेंस होगी। सेल्स को अगर हमने क्रेडिट में डाला है तो सेल्स रिटर्न डेबिट बैलेंस होगा। इसके पश्चात जितने भी हमें आगम हो रहे हैं यानी रेवेन्यू हमें मिल रहा है वो सब क्रेडिट बैलेंस, और जितने भी खर्चे हैं वो सब डेबिट बैलेंस। अब जितने भी मदों को हमने डेबिट साइड पे लिखा है और जितने भी मदों को हमने क्रेडिट साइड यानी जमा पक्ष पे लिखा है, उन दोनों को जब हम लोग योग करेंगे, टोटल करेंगे, तो वो टोटल बराबर आएगा, जो इस बात का प्रतीक होगा कि किसी भी तरह की ट्रायल बैलेंस में या जितना भी हमारा अकाउंटिंग की जो प्रोसेस है, जो लेखांकन प्रक्रिया है, इसमें किसी भी तरह की कोई गणितीय अशुद्धता नहीं है। और यहीं से ही हमें पता चलता है तलपट के उद्देश्य क्या होते हैं। अगर हम तलपट के उद्देश्य को बिंदुओं में समझें, सबसे पहला उद्देश्य गणितीय अशुद्धता का पता लगाना। गणितीय अशुद्धता का पता लगाना। नंबर दो, खाता बही के सारांश को प्रस्तुत करना या उसकी समरी बनाना। खाता बही के सारांश को प्रस्तुत करना, ये उसका दूसरा उद्देश्य है। तीसरा उद्देश्य, अंतिम खातों के लिए आधार उपलब्ध कराना, यानी फाइनल अकाउंट्स के लिए बेस बना के देता है। अंतिम खातों के लिए का आधार, और यदि कोई गणितीय अशुद्धता है, कोई हमारे को एरर हो गई है, तो त्रुटि का पता लगाना। ये तलपट बनाने के उद्देश्य होते हैं। और क्योंकि अंतिम खातों का बनाना बहुत ज़रूरी होता है वित्तीय वर्ष के अंत में, और अंतिम खातों का हम लोग तभी बना पाएंगे जब हमारे पास एक तलपट बनकर तैयार हो चुका होगा। तो बच्चों, यहाँ से हमें पता चलता है तलपट का क्या उद्देश्य है, इसका क्या आखिर महत्व है, हम लोग क्यों इसको बनाते हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि वीडियो के इस अंक में आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा।
साथ ही साथ हम इस बात की भी पूरी आशा और अपेक्षा आपसे करते हैं कि इससे संबंधित जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हमने आपको कराए थे वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। धन्यवाद।